प्रदेश सरकार द्वारा पूर्व कांग्रेस सरकार के फैसले को पलटने और आए दिन किए जा रहे जन विरोधी निर्णयों के खिलाफ युवा कांग्रेस विरोध का बिगुल बजाने की तैयारी में है। इसी के मद्देनजर 2 अप्रैल को हमीरपुर जिला मुख्यालय पर युवा कांग्रेस धरना प्रदर्शन करने के साथ साथ उपायुक्त के माध्यम से राज्यपाल को ज्ञापन सौंपेगी। हमीरपुर के सर्किट हाउस में युवा कांग्रेस की अहम बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें प्रदेश युवा कांग्रेस महासचिव एवं हमीरपुर इंचार्ज विवेक कुमार ने शिरकत की। बैठक में प्रदेश बीजेपी सरकार के निर्णय पर विरोध भी जताया गया। साथ ही बैठक में निर्णय लिया गया कि 2 अप्रैल को जन विरोधी के खिलाफ प्रदर्शन किया जाएगा। बैठक में चुनाव निर्वाचन आयोग से पूर्व ही भाजपा द्वारा अपने ट्विटर पेज पर तिथियों को दर्शाए जाने पर भी युवा कांग्रेस ने कड़ा विरोध किया। प्रदेश युवा महासचिव विवेक कुमार ने कहा कि देश के हर उपचुनावों में कांग्रेस ने बाजी मारी है। उन्होंने कहा कि ईवीएम में बीजेपी गड़बड़ी करने में माहिर है और देश की हर पार्टी द्वारा जब बैलेट पेपर पर मांग करवाने की बात की जा रही है तो भाजपा इसका विरोध क्यों कर रही है। उन्होंने कहा कि युवा कांग्रेस सरकार पर दबाव बनाने के लिए सड़कों पर भी उतरने के लिए पूरी तरह से तैयार है।
हमारी जो बैठक है, इसका मुख्य एजेंडा ये था कि जो आपने देखा कि कल चुनाव आयोग के द्वारा जो एक महत्वपूर्ण जानकारी जो चुनावों की, कर्नाटका के चुनावों की जो चुनाव आयोग ने देनी थी, उससे पहले जो है वो भाजपा के कार्यकर्ताओं द्वारा और भाजपा के आईटी सेल के द्वारा वो ट्विटर पे जो है ट्वीट करके पहले जानकारी दे रहे थे कि इतनी तारीख को जो है वो चुनाव होंगे। उसके बाद जो है चुनाव आयोग ने जो तिथियाँ तय की, उसमें से साफ पता लग चलता है कि कहीं ना कहीं जो है चुनाव आयोग की मिली भगत से जो है वो भाजपा जो है आ, सारे राज्यों के ऊपर जो है वो कब्जा करना चाहती है, चाहे वो ईवीएम की सेटिंग की बात हो या कहीं ना कहीं चुनावों की तिथियों का जो है वो भाजपा के साथ मिल बैठकर जो है उसे तय करने की बात हो। और दूसरा जो मुख्य एजेंडा एक और जो हमारा है आज के समय में, जो चार साल पहले मोदी जी ने युवाओं के साथ वायदे किए थे कि दो करोड़ नौकरियाँ देंगे और महँगाई कम करेंगे, इस तरह के जो मुद्दे हैं इसके ऊपर इस पूरी बैठक में चर्चा की गई। और अभी हाल ही में जो जयराम जी की जो सरकार बनी है उसके द्वारा जो जन विरोधी जो उन्होंने निर्णय लिए हैं, जो जन विरोधी वो निर्णय ले रहे हैं, चाहे वो कॉलेजों को बंद करने की बात हो, स्वास्थ्य संस्थानों की बंद करने की बात हो, दलाश में पॉलिटेक्निकल पॉलिटेक्निकल जो कॉलेज है उसको बंद करने की बात हो, इन सभी के ऊपर जो है युवा कांग्रेस ने यहाँ पर बैठकर आज विरोध किया है और तय किया है कि दो अप्रैल को दो, दो अप्रैल को जो है यहाँ पर जिला मुख्यालय में युवा कांग्रेस जो है वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जो है वो धरना देगी और जिलाधीश के माध्यम से जो है राज्यपाल महोदय को ज्ञापन भेजेगी कि ये जो जन विरोधी निर्णय हिमाचल प्रदेश सरकार ले रही है इन्हें जो है वो वापस ले।
वहीं विवेक कुमार ने युवा कांग्रेस में गुटबाजी को सिरे से नकारते हुए कहा कि युवा कांग्रेस एकजुट है और संगठन ठीक से चला हुआ है और जो ज़िम्मेदारी आगामी चुनावों में मिलेगी, युवा कांग्रेस के सदस्य बखूबी निभाएँगे।
पूरे वर्ल्ड के अंदर जो है बहुत से ऐसे देश हैं जो ईवीएम को नकार चुके हैं, जो ईवीएम के माध्यम से चुनाव नहीं करवाते हैं, बैलेट के पेपर के ऊपर चुनाव कराए जा रहे हैं। आज क्या कारण है कि जहाँ पर कांग्रेस पार्टी जो है पूरी तरह से मजबूत थी, वहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी के जो लोग जीत रहे हैं। आज जहाँ पर लेफ्टिज्म जो है मजबूती के साथ खड़ा था, वहाँ पर भी भारतीय जनता पार्टी के जो लोग हैं वो जीत रहे हैं। आज आपने देखा जितने उपचुनाव जो हो रहे हैं उसमें जो है कांग्रेस पार्टी और अन्य दल जहाँ पर जिनकी पकड़ है वहाँ वहाँ पर जो है जीत रहे हैं। क्यों? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को पता है कि उपचुनावों से जो है वो सरकार के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। कहीं ना कहीं जो है अगर सभी दल ये बोल रहे हैं कि ईवीएम में जो है वो छेड़छाड़ की जा रही है, तो क्यों ना भारतीय जनता पार्टी जो है वो इसको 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 स्पष्ट रूप से जनता के सामने रखे और बताए कि बैलेट पेपर से चुनाव करा के अगर वो जीतते हैं तो फिर हम बहुमत मानते हैं कि वो बहुमत उनको मिला है। किंतु अगर भारतीय जनता पार्टी और चुनाव आयोग के ऊपर जो है वो दबाव बनाने के लिए युवा कांग्रेस को सड़कों पर ईवीएम के लिए उतरना पड़ेगा, तब भी जो है ईवीएम को जो है उसके साथ छेड़खानी के जो आरोप जो लगाए जा रहे हैं, युवा कांग्रेस उसके विरोध में जो है विरोध प्रदर्शन हिमाचल प्रदेश में जो है विधानसभा स्तर के ऊपर और लोकसभा स्तर के ऊपर भी जो अगर हमें आदेश आएँगे तो हम युवा कांग्रेस वहाँ पर जाने के लिए भी तैयार है।
इस अवसर पर प्रदेश युवा कांग्रेस के पूर्व उपाध्यक्ष सौरभ कटोच, डिम्पल कटोच, अंकुश पठानिया, विशाल राणा गोल्डी के अलावा सुकांत भाटिया, करण राणा, अंकुश, अंशुल कुमार भी मौजूद रहे।